Episode 9 दायरे। रुद्र की बातों से दुखी अंजलि घर के बाहर बगीचे में जाती है। वहाँ आदित्य आता है और अंजलि अपने दिल की सारी तकलीफ़ आदित्य से साझा करती है। अंजलि रुद्र की अलमारी में एक लड़की की तस्वीर देखकर हैरान रह जाती है। अब आगे। अंजलि की आँखों के सामने एक फ़ोटो थी। एक फ़ोटो जिसमें रुद्र था, लेकिन वो एक लड़की के साथ था। बीती रात जब रुद्र ने अंजलि को ये बताया था कि वो शादी से पहले किसी और से प्यार करता था तो इस तस्वीर को देखकर अंजलि को कोई खास हैरानी नहीं हुई। वो समझ गई ये ज़रूर रुद्र की गर्लफ्रेंड होगी। लेकिन अंजलि के लिए हैरान कर देने वाली बात ये थी कि ये तस्वीर उसी लड़की की थी जिस लड़की की फ़ोटो उसने आदित्य के वॉलेट में देखी थी। अंजलि ने अपने आप से कहा, इसका मतलब आदित्य की बहन रुद्र की गर्लफ्रेंड थी और वो मर चुकी है? क्या रुद्र को इस बात का पता है कि उसकी गर्लफ्रेंड, मेरा मतलब लावण्या इस दुनिया में नहीं रही? क्या मुझे उससे बात करनी चाहिए? नहीं नहीं, रुद्र को पता होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता। अंजलि के चेहरे पर पसीना आ गया। उसे एक अजीब सी घबराहट होने लगी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि इस बारे में उसे रुद्र को बताना चाहिए या नहीं बताना चाहिए। इतना कहकर अंजलि जोरों से रोने लगी। उसे लग रहा था कि वो जिसके गले से लगी हुई है, वो रुद्र है। न जाने कितने देर तक अंजलि उस शख्स की बाहों में अपनी तकलीफ़ को बयां करते रही और वो चुपचाप खामोश खड़ा रहकर अंजलि की बातें सुन रहा था। लेकिन एक बात थी जो अंजलि ने महसूस की थी और वो ये थी कि आज अपने दिल की सारी बातें कहने के बाद उसे एक अलग ही सुकून महसूस हो रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे उसके दिल पर रखा हुआ कोई बहुत बड़ा बोझ हट गया हो। कुछ देर के बाद जब बारिश थमने लगी और वो दोनों बारिश में पूरी तरह से भीग चुके थे तो उस शख्स ने अंजलि के बालों पर अपना हाथ फिराते हुए धीरे से कहा, मैं जानता था, कोई तो बात है जिसकी वजह से आप परेशान हैं, लेकिन आपके दिल की तकलीफ़ इतनी ज़्यादा है, इस बात का मुझे अंदाज़ा नहीं था। उस आवाज़ को सुनकर अंजलि चौंक गई। वो आवाज़ किसी और की नहीं, बल्कि आदित्य की थी। आदित्य की आवाज़ सुनकर अंजलि चौंक गई। उसने खुद को आदित्य से दूर किया और हैरान होते हुए पूछा, तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मुझे लगा वो रुद्र।
और इतना कहकर अंजलि वहाँ से जाने के लिए आगे बढ़ने लगी। लेकिन आदित्य ने उसका हाथ थाम लिया और धीरे से कहा, आपने ऐसा भी कुछ नहीं किया है जिसकी वजह से आप अपने आप को दोषी समझ रही हैं। किसी के गले लगकर उसे अपनी तकलीफ़ साझा कर लेना कोई अपराध नहीं होता, अंजलि। अंजलि के कदम वहीं के वहीं रुक गए। उसने पलटकर आदित्य के चेहरे की तरफ़ देखा, जो उसे देखकर मुस्कुरा रहा था। एक पल के लिए उन दोनों के बीच गहरी खामोशी पसर गई। दोनों एक दूसरे से कुछ नहीं कह रहे थे, बस लगातार एक दूसरे की आँखों में देख रहे थे। आदित्य ने अपना हाथ आगे बढ़ाते हुए अंजलि से कहा, दुनिया में हर इंसान को प्यार का अधिकार है। ऊपर वाले ने हम इंसानों को इसलिए बनाया है ताकि हम एक दूसरे के दिल की तकलीफ़ को समझ सके। अंजलि की आँखों से एक बार फिर आंसुओं का झरना बहने लगा। उसका दिल जोरों से धड़क रहा था। दिल और दिमाग के बीच एक अजीब सी जंग चल रही थी। जिस दिन से उसकी आदित्य से पहली बार मुलाकात हुई थी, न जाने क्यों वो उसकी तरफ़ खींचे चली जा रही थी। लेकिन उसके अंदर एक अपराध की भावना थी। उसे हर पल लगता था कि शादीशुदा होने के बाद किसी दूसरे लड़के की तरफ़ इतना आकर्षण महसूस करना ठीक नहीं था। और इसलिए अंजलि अपने आप को आदित्य से दूर रखने की कोशिश कर रही थी। लेकिन आज जैसे उसने अपने आप पर काबू खो दिया था। वो कुछ कदम आगे बढ़ी और आदित्य के सामने जाकर चुपचाप खड़ी हो गई। अंजलि को इस तरह खामोश देखकर आदित्य ने कहा, ऑफ़िस का एक बहुत इंपॉर्टेंट काम था, इसलिए रुद्र सर से मिलने आया था। लेकिन जब आपको यहाँ पर देखा तो समझ गया कि आप परेशान हैं। अंजलि ने इस बार भी आदित्य के सवाल का और उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। लेकिन अगले ही पल न जाने क्या हुआ। ऐसा लगा जैसे सात सालों से अपने पति के प्यार को तरसती, अपनी शादीशुदा ज़िंदगी के दायरे में बंधी अंजलि सारे बंधन तोड़कर एक पल के लिए जैसे एक आज़ाद पंछी की तरह बिहेव कर रही थी। वो कुछ कदम आगे बढ़ी और उसने आदित्य को कसकर गले से लगा लिया। अब उसकी आँखों से आँसू नहीं बह रहे थे। बस उसकी धड़कनें आदित्य की धड़कनों से मिल चुकी थी। दोनों के दिल जैसे एक साथ धड़क रहे थे। अंजलि ने बेहद धीमी आवाज़ में आदित्य से कहा, जानती हूँ, जो कर रही हूँ वो गलत कर रही हूँ मैं। शादीशुदा हूँ और तुम और तुम मुझसे उम्र में बहुत छोटे हो आदित्य। लेकिन जब से तुमसे मिली हूँ ना, ऐसा लगता है जैसे तुम मेरी ज़िंदगी की सारी तकलीफों पर एक मरहम की तरह हो। जब भी तुम सामने होते हो ना, ऐसा लगता है गुजरे कल के सारे दर्द गायब हो गए हैं। ऐसा क्यों आदित्य? आदित्य ने अंजलि की बात का कोई जवाब नहीं दिया और बड़े ही प्यार से उसके कंधे पर हाथ रखकर उसे तसल्ली देने लगा। कुछ देर के बाद आदित्य ने अंजलि से कहा कि उसे अंदर जाना चाहिए, क्योंकि अगर रुद्र ने उसे इस तरह देख लिया तो वो कभी इस बात को समझने की कोशिश नहीं करेगा कि आदित्य और अंजलि के बीच कोई गलत रिश्ता नहीं था, बल्कि ये रिश्ता उन दो लोगों के बीच का था जिनकी ज़िंदगी में दर्द था, लेकिन प्यार की कोई उम्मीद नहीं। आदित्य की बात मानकर अंजलि घर के अंदर चली आई। क्या दोबारा मुझसे मिलोगी अंजलि? क्या अपने दायरों को लांघ कर मेरा हाथ थामोगी? सच कह रहा हूँ, तुम्हें तुम्हारी ज़िंदगी के हिस्से का वो सारा प्यार देने की कोशिश करूँगा जो तुम्हें नहीं मिल पाया। अंजलि ने पलटकर आदित्य के चेहरे की तरफ़ देखा और फिर धीरे से कहा, जिस पल तुम्हारे बारे में सोचना शुरू कर दिया था ना आदित्य, जिस पल तुम्हें कसकर अपने गले से लगा लिया था और जिस पल मुझे तुम्हारी बाहों में आकर सुकून मिल चुका था, दायरे तो मैं उसी वक्त लांग चुकी थी और आगे क्या होगा इस बात का फैसला हम दोनों को ही वक्त के हवाले छोड़ना होगा। कभी कभी ना ज़िंदगी हमारे साथ वो सब कर देती है जिसके बारे में हमने कभी सोचा भी नहीं होता। और अगर हमारे बीच ये सब हुआ है ना तो आगे जो होने वाला है उसे भी हम ज़िंदगी के भरोसे ही छोड़ देते हैं। अंजलि ने अपना हैंडबैग उठाया और वहाँ से चली गई। क्या था अंजलि की किस्मत में? क्या वो आदित्य के प्यार को अपना लेगी? क्या उसके दिल का डर सच हो जाएगा? इन सवालों के जवाब छिपे हैं कहानी के अगले हिस्से में। तो सुनते रहिए प्यार और धोखे के रिश्तों में बंधी ये खूबसूरत दास्तां, दगाबाज।